थोड़ा और आकार बड़ा होता है तो रिलेटिव उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं और नई जनरेशन आई, उसने बिजनेस को कोलैप्स कर दिया। क्यों? कौन उस व्यापार का उत्तराधिकारी बनेगा? तो कोई बहुत बड़े डिसीजन बहुत सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से मिलकर लेने नहीं। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. Friends, आज की वीडियो का शुभारंभ एक प्रश्न से करते हैं और प्रश्न ये है कि क्या हमें अपने बच्चों को या आने वाली जनरेशन को अपने family business में लाना चाहिए, इसके फ़ायदे क्या हैं और इसके नुकसान क्या हैं। इस बात को समझने से पहले ना ये समझ लेना ज़रूरी है कि बेसिकली family business होता क्या है, या family business बोलें या सोल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो होती है वो क्या होती है, कैसे काम करती है। तो सबसे पहले बात समझने की ये है कि ओन्ड और कंट्रोल्ड बाय वन पर्सन। ज़्यादातर जो family business होता है ना वो एक ही व्यक्ति के स्वामित्व में होता है, मतलब एक ही उसका मालिक होता है, वही उस बिजनेस को पूर्ण रूप से कंट्रोल करता है। दूसरा, अगर उस बिजनेस का आकार थोड़ा सा भी बड़ा होता है ना तो फैमिली के मेंबर उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, थोड़ा और आकार बड़ा होता है तो रिलेटिव उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो इसमें क्या है, take the help of his family, family member और रिलेटिव्स। इसमें ज़्यादातर जो इन्वॉल्वमेंट होती है ना सबसे पहले फैमिली मेंबर्स की होती है, और जैसे जैसे आकार बढ़ने लगता है हम अपने रिलेटिव्स को उसमें जोड़ना शुरू कर देते हैं। और रिलेटिव्स को जोड़ने के बाद भी जब बिजनेस का आकार और बढ़ने लगता है तो ज़रूरत पड़ती है कुछ कर्मचारियों को। तो हम क्या करते हैं, एंगेज कर लेते हैं कुछ एम्प्लॉयज़ को, जिनका काम होता है उस बिजनेस को ऑपरेट करना, और सोल प्रोपराइटर मतलब उस कंपनी का मालिक या उस बिजनेस का मालिक ही उनको सारी कमांड देता है। अब नेक्स्ट बात क्या है, this is the simplest and oldest form of business. और अब से नहीं, हमारे देश में चाण गुरु चाणक्य के समय से ना family business चलता आ रहा है। कहते हैं ना कि राजा का बेटा राजा बनेगा, कुम्हार का बेटा कुम्हार बनेगा, व्यापारी का व्या, बेटा व्यापारी बनेगा, है ना। तो ये जो ट्रेडिशनल मेथड है ना, ये अब से नहीं, बहुत लंबे समय से हमारे देश में, हमारी अर्थव्यवस्था में चला आ रहा है। थोड़ा और इस बात को अच्छे से समझ लेते हैं कि यहाँ पर क्या होता है, एक ही मालिक होता है, जिसकी वजह से बिजनेस की कोई एंटिटी सेपरेट नहीं होती। मतलब जो पैन कार्ड होता है ना फर्म का और मालिक का, वो एक ही होता है। मतलब मालिक के पैन कार्ड पर ही फर्म चलती है, जिसकी वजह से अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है। क्यों? अगर किसी भी तरह का नुकसान हो जाए ना तो वो जो सोल प्रोपराइटर है वो अपने घर ज़मीन तक जो उसके नाम है वो भी बेच देगा ना, तब तक उसको उसकी देनदारी पूरी करनी होगी। मतलब यहाँ पर जो लाइबिलिटीज़ हैं, देनदारियाँ हैं, वो अनलिमिटेड होती है। अगर व्यापार में बड़ा लॉस हुआ तो उसको सब कुछ भुगतान अपनी सारी संपत्ति, सारी पूंजी से करना पड़ेगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ऑल प्रॉफिट और लॉस of to the proprietor. जो प्रोपराइटर है, जो मालिक है, सिंगल मैन ओनरशिप है, जो भी प्रॉफिट होता है वो सब उसका है, जो भी लॉस होता है वो भी सब उसका है। एक सेपरेट बेनिफिट मिल जाता है कि यहाँ पर अगर किसी भी तरह का कोई लॉस हो रहा है तो वो खुद तो बियर कर ही रहा है, लेकिन इनकम टैक्स में उसको बहुत सारा बेनिफिट मिल जाता है। मतलब एज अ सोल प्रोपराइटर, एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी की तरह वो अपनी जो रिटर्न है, इनकम टैक्स की रिटर्न है या बिजनेस की रिटर्न है, वो फाइल करता है। इसके अलावा no separation between ownership and management. अब क्या होता है, क्योंकि सिंगल मैन शो है तो यहाँ पर ओनरशिप भी उसी की है और पूरा का पूरा मैनेजमेंट भी उसी का है। बिजनेस के जितने डिसीजन होते हैं ना, ज़्यादातर बिजनेस का मुखिया ही लेता है। आप देखेंगे छोटे छोटे आकार के बिजनेसेस में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। बिल्लू का बर्गर, राम हलवाई की दुकान, श्याम छोले भटूरे वाला, ये छोटे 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 बहुत सारे बिजनेसेस सोल प्रोप्राइटरशिप की फैक्ट्री है, वही एक मालिक है, वही सारा काम देखता है, वही मैनेजमेंट देखता है, उसी की ओनरशिप है, प्रॉफिट भी उसी का और लॉस भी उसी का। तो ये सारे आ, कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जो family business में होता है। अब देखिए, अगर ये सिंपल फॉर्म ऑफ बिजनेस है ना, तो उसके कुछ एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं। तो पहले एडवांटेजेस को समझ लेते हैं। Number one, simple form of organisation. कोई सेपरेट लाइसेंसिंग, डॉक्यूमेंटेशन की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। आपकी फर्म का एक जो नाम है उसका रजिस्ट्रेशन होता है, साथ में आपका पैन नंबर, आप ही का पैन नंबर आपकी फर्म का पैन नंबर होता है, साइनिंग अथॉरिटी आप सिंपल होते हैं, तो किसी तरह के बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन इसमें नहीं करने पड़ते हैं। ठीक है, ओनर्स की फ्रीडम होती है कि वो कभी भी अपने व्यापार में आ रहा है, जा रहा है, जैसे भी चला रहा है। कोई ऐसा नहीं है कि किसी इन्वेस्टर का प्रेशर है कि भाई बिजनेस को और ग्रोथ पर ले जाना है, या किसी तरह की बहुत बड़ी लाइबिलिटी उसके ऊपर है कि उसको पूरा करना है, या अपने ड्रीम, अपने गोल, अपने टारगेट, अपनी अचीवमेंट वो खुद ही निर्धारित करता है कि मुझे क्या क्या लाइफ में करना है। इसमें एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि आपके जो बिजनेस के सीक्रेट है ना, वो बहुत ज़्यादा आपके कंट्रोल होते हैं। क्यों? क्योंकि आपका कोई भी सीक्रेट कहीं लीक नहीं होता। ज़्यादातर देखो जो स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर होते हैं ना, उनके काम करने का तरीका बिल्कुल सीक्रेट होता है और वो किसी के साथ शेयर नहीं करते। जैसे एक हलवाई अगर वो मिठाई बनाता है ना, तो मिठाई बनाने की पूरी रेसिपी उसके माइंड में फीड है, जो वो कभी भी किसी से शेयर नहीं करता है। तो यहाँ पर आपका बिजनेस का जो सीक्रेसी वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। इसके अलावा अगर उस बिजनेस को डिसॉल्व करना है, उस बिजनेस का डिसोल्यूशन करना है, बिजनेस को बंद करना है, तो कोई बहुत बड़े डिसीजन बहुत सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से मिलकर लेने नहीं है। वो खुद ही डिसीजन ले लेता है कि ये बिजनेस मेरे लिए वाइबल नहीं है, मैं इस बिजनेस को बंद करना चाहता हूँ। तो डिसीजन मेकिंग उसके हाथ में हो जाती है, डिसोल्यूशन उसके हाथ में हो जाता है। टैक्स एडवांटेजेस बहुत ज़्यादा मिल जाती हैं। ज़्यादातर क्या होता है कि in case of sole proprietorship ज़्यादातर ब्लैक एंड वाइट money का ट्रांजैक्शन होता है। वो कोशिश करता है कि पैसा मैक्सिमम कैश में मैं कर लूँ। छोटे छोटे दुकानदार होते हैं, छोटे छोटे बिजनेस ओनर होते हैं, वहाँ पर उनकी अकाउंटेबिलिटी भी बहुत स्ट्रांग नहीं होती, उनके ऊपर कोई एक तरह से गवर्नेंस लागू नहीं होती कि उनको किसी भी तरह की कोई बाउंडेशन हो, और टैक्स में बेनिफिट उनको मिल जाता है। अब अगर सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस के बहुत सारे एडवांटेजेस हैं तो बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी हैं, उनको समझ लेते हैं। Number one, लिमिटेड रिसोर्स। क्यों? क्योंकि जो प्रोपराइटर है ना, उसने अपनी ही कैपिटल को इंट्रोड्यूस किया है, उसकी खुद की वो कैपिटल है, मिलता भी है तो थोड़ा बहुत लोन मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि इन्वेस्टर से पैसा लेके लगाया हुआ है या अपने कंपनी के स्टेक होल्डिंग दिए हुए हैं, तो वो कुछ तो यहाँ है नहीं। तो यहाँ पर जो उसके रिसोर्सेज ऑफ फंड हैं वो लिमिटेड होते हैं। काम करने की सारी जिम्मेदारी एक ही व्यक्ति के ऊपर होती है, तो एक तरह से जो आगे ग्रोथ की जो संभावनाएं हैं वो भी बहुत लिमिटेड हो जाती हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो चीज़ है वो क्या है, लिमिटेड एबिलिटी। कहते हैं ना कि एक सोल प्रोप्राइटर केवल तभी आगे बढ़ सकता है जब उसके पास कैपेबल लोग हों और वहाँ पर जो एबिलिटी है ना हर व्यक्ति की डिफरेंट हो। पर सोल प्रोप्राइटर बिजनेस में ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वहाँ पर सारी की सारी एबिलिटी ओनर की चलती है, इसीलिए लिमिटेड एबिलिटी भी वहाँ रहती है। अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, किसी तरह का लॉस हो उसको जब तक उसकी आखिरी पूंजी की चीज़ें इकट्ठी होकर बिकना जाए ना, तब तक उसको वो जो लाइबिलिटी है वो पे करनी पड़ेगी। लिमिटेड लाइफ ऑफ इंटरप्राइज, यहाँ पर एक बात और भी होती है, ज़्यादातर बिजनेस का सीक्रेट उसके पास है। अगर खुदा ना खास्ता या किसी भी कारणवश उसकी मृत्यु हो जाती है तो कहीं ना कहीं बिजनेस अचानक बंद होने के कगार पर आ जाता है। अभी मैं कुछ दिन पहले की एक बात बता रहा हूँ, मैं हैंडमेड शूज़ बहुत पहले इस्तेमाल करता रहा, पंद्रह बीस साल पहले। मेरा दोबारा मन किया कि मुझे हैंडमेड शूज़ चाहिए, तो मुझे पता था कि कहाँ पर वो बनते हैं। जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ पर वो शॉप नहीं थी। मैंने अड़ोस पड़ोस में पूछा तो उसने बताया कि वो जो शू मेकर था, जो हैंडमेड शूज़ बनाता था, उसकी डेथ हो गई, उसके बाद वो दुकान बंद हो गई। तो यहाँ पर क्या होता है कि एंटरप्राइज की जो लाइफ है ना वो भी लिमिटेड हो जाती है, क्योंकि सीक्रेट मेथड, सिस्टम, इम्प्लीमेंटेशन एक ही व्यक्ति के हाथ में है, जिसकी वजह से कई बार जो family business है ना वो ऐसी कगार पर आकर खड़ा हो जाता है कि कभी भी लॉस इकट्ठा एक साथ हो सकता है या बिजनेस कोलैप्स भी कर सकता है। अब यहाँ प्रश्न ये उठता है कि अगर हम अपनी फैमिली के आने वाली नई जनरेशन को बिजनेस में ले लें, या क्या हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं। अभी एक बात ध्यान रखिए, आप जो बिजनेस कर रहे हैं ना फैमिली बेस्ड, वो इतना पुराना है कि इसके मेथड भी वही चलते आ रहे हैं जो आपके पिताजी ने आपको बताए थे, उनको उनके पिताजी ने बताए थे, और आज आप अपने बच्चों को वो मेथड बता रहे हैं। लेकिन समय बहुत तेज़ी से बदल रहा है और समय बदलने के साथ साथ काम करने के तरीके में भी बहुत बड़ा परिवर्तन आ रहा है। आज की जो नई जनरेशन है ना, वो नए तरीके से बिजनेस को करेगी। वो बिजनेस में सोल प्रोप्राइटरशिप की तरह मेथड को इंप्लीमेंट नहीं करेगी। वो क्या चाहेगी कि बिजनेस को हम एडवांस मेथड की तरह करें, मॉडर्न मेथड की तरह करें, और साथ साथ एक ब्रांड को बिल्ड करें, एक कंपनी की फॉर्मेशन करें, और कंपनी फॉर्मेशन के बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बनाएं, बहुत सारे मैनेजमेंट के लोग बनाएं। मतलब उनका थॉट प्रोसेस ना बिल्कुल डिफरेंट होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, डिसीजन मेकिंग क्या है कि एक सोल प्रोप्राइटरशिप के हाथ में है, और वो आने वाली जनरेशन के साथ भी यही सोचता है कि सारी डिसीजन मेकिंग पावर मेरे पास रहे। और अगर नई जनरेशन साथ में आई भी है तो 100% डिसीजन मेकिंग पावर कभी भी ट्रांसफ़र नहीं करता। उनको लगता है नई जनरेशन है, कहीं बिजनेस को ख़त्म ना कर दें, मेरा दादा लाया बिजनेस है और मेरी आने वाली जनरेशन उसको ख़त्म कर देगी। तो डिसीजन मेकिंग का कॉन्फ्लिक्ट जो होता है ना वो बहुत बड़ा होता है। नई जनरेशन नए तरीके से सोचती है, समझती है और इम्प्लीमेंट करती है, और पुराने लोग पुराने ख्यालात के साथ उस व्यापार को चला रहे होते हैं। एक कॉन्फ्लिक्ट और आता है। अभी क्या है, नई जनरेशन सोचती है कि भाई इक्विटी का फार्मूला है, तो यहाँ पर प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन सभी इक्विटी होल्डर्स के पास होना चाहिए।
जबकि जो पुरानी जनरेशन है वो कंट्रोल हंड्रेड परसेंट अपने साथ रखती है, जिसकी वजह से जो कंपनसेशन है या जो बेनिफिट है वो लोगों के साथ शेयर करना उस जनरेशन के लिए ईजी होता है, लेकिन पुरानी जनरेशन उसमें कॉन्फ्लिक्ट पैदा करती है जहां पर बहुत बड़े डिफरेंसेस आना शुरू हो जाते हैं। उसके अलावा अकाउंटेबिलिटी, अभी सोल प्रोप्राइटरशिप के पास क्या था, सारी अकाउंटेबिलिटी सिंगल हैंडेड थी। अब नई जनरेशन आई है और नई जनरेशन अगर कैश ट्रांजैक्शन में काम कर रही है तो यहाँ पर अकाउंटेबिलिटी कैलकुलेट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि हर व्यक्ति अपने हिसाब से काम कर रहा है, अकाउंट मेंटेन प्रॉपर हो नहीं पा रहे, अकाउंट मेंटेन नहीं हो रहे तो ठीक तरीके से डिसीजन मेकिंग नहीं हो पा रही, क्योंकि हमें यही नहीं पता कि हमारे पास कितनी लिक्विडिटी है, कितनी लिक्विडिटी शॉर्ट है और फ्यूचर ग्रोथ के हिसाब से कितनी लिक्विडिटी हमें चाहिए। उसके अलावा नेक्स्ट जो कॉन्फ्लिक्ट है वो सबसे बड़ा ये है कि आपका सक्सेशन कौन करेगा, मतलब कौन उस व्यापार का उत्तराधिकारी बनेगा। कई बार क्या होता है, अगर फैमिली में एक ही जनरेशन में एक ही बच्चा है तो आपने उसको बिजनेस हैंड ओवर कर दिया, लेकिन मान लीजिए आपके परिवार में आपके तीन चार बेटे हैं तो यहाँ पर सक्सेशन की प्रॉब्लम बहुत बड़ी है। हम कहते हैं कि एक बेटे, एक दो तीन चार, ये बेटा पैंतीस साल का है, ये बत्तीस साल का है, ये उनतीस साल का है, ये सत्ताईस साल का है। जो ट्रेडिशनल बिजनेस होता है ना, उसका एक तरीका होता है कि घर का जो सबसे बड़ा बच्चा है वही उस व्यापार का मुखिया बनेगा। लेकिन कई बार एक प्रॉब्लम हमने देखी है कि ये व्यक्ति जो होता है ना, वो इतना सक्षम नहीं है कि इस बिजनेस को नए लेवल पर, नए आयाम पर ले जा सके। हो सकता है कि इस उनतीस साल वाला जो बच्चा है ये ज़्यादा कैपेबल है उस बिजनेस को सही तरीके से मैनेज एंड होल्ड करने के लिए। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या रहती है, एक कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाता है कि घर का बड़ा बच्चा उत्तराधिकारी बनेगा, या इस बिजनेस का अगर पार्टीशन भी करना पड़ जाए, डिवीजन भी करना पड़ जाए, तो किस रेशो में करें, कौन कौन क्या क्या काम संभालेगा। ज़्यादातर मुख्य डिसीजन मेकिंग जो होती है ना, वो बड़े को दी जाती है, जबकि ये एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है कि हर व्यक्ति को उसकी योग्यता के हिसाब से काम बांटना उस पिता के लिए या उस ओनर के लिए भी टफ हो जाता है कि भाई मैं इसका डिवीज़न कैसे करूं, तो ये बड़ी प्रॉब्लम होती है। एंट्री एंड एग्जिट, कि कौन इन चारों में से जब चारों में से जब बिजनेस में सब एंट्री कर रहे हैं तो सब ऐसा नहीं है कि एक ही दिन एक ही समय पर सारे के सारे भाई आ जाएंगे। एक बड़ा हुआ वो बिजनेस संभालना शुरू कर दिया, फिर दूसरा बेटा आया उसने ग्रेजुएशन कंप्लीट की, एमबीए कंप्लीट की, अपनी एजुकेशन कंप्लीट की, वो भी बिजनेस में आ गया, फिर तीसरा भी आ गया, फिर चौथा भी आ गया। तो एंट्री का जो टाइम है ना, वो बैरियर बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट है। अब एंट्री डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर होने की वजह से हम ये नहीं समझ पाते कि कौन बिजनेस को नए लेवल तक ले जाने में सक्षम है और किसको किस समय एग्जिट करके एक सेपरेट बिजनेस आइडेंटिटी खोल कर देनी है। क्या होता है कि सोल प्रोप्राइटरशिप में बाप ने एक बिजनेस को सेट कर दिया, पिता ने एक बिजनेस को सेट कर दिया, नई जनरेशन को जोड़ भी लिया, अब ज़रूरत है उनको एग्जिट करा के सेम मल्टीपल यूनिट्स स्टार्ट करना। तो यहाँ पर एंट्री और एग्जिट में भी बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाता है। साथ ही साथ कम्युनिकेशन डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
क्योंकि जो पुरानी जनरेशन काम कर रही है उसके काम करने का तरीका अलग है। वो कहते हैं ना कि हमारे देश में हर साल जो बच्चा ग्रेजुएट होता है ना, वो पिछले साल ग्रेजुएट हुए बच्चे की अपेक्षा ज़्यादा एडवांस होता है। इसीलिए एक कम्युनिकेशन डिफरेंस रहता है उन लोगों में भी, एक आज आया, एक तीन साल बाद, एक सात साल बाद, एक दस साल बाद बिजनेस में आया, तो इनमें भी कम्युनिकेशन डिफरेंस है। और तीसरी जनरेशन में तो है ही है। इसीलिए ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि फैमिली में उस बिजनेस को कैसे, कौन व्यक्ति किस जिम्मेदारी के साथ, कितने बड़े मैनेजमेंट के साथ या कितनी बड़ी इक्विटी के साथ संभालेगा। साथ साथ जब नई जनरेशन बिजनेस में आती है तो वो नए मैनेजमेंट के तरीके से अपने बिजनेस को, लाला कंपनी को कॉरपोरेट कंपनी में कन्वर्ट करने का प्रयास करती है, जिसमें बहुत अधिक मैनेजमेंट में खर्चा होता है। तो पुरानी जनरेशन को लगता है यार मैनेजमेंट में इतना खर्चा कर रहे हैं, ये प्रोडक्शन में तो काम नहीं कर रहे, सेल्स में तो काम नहीं कर रहे, Marketing में तो काम नहीं कर रहे, तो ये तो मैनेजमेंट के लोग हैं। कहते हैं ना कि लाला जी एक आदमी को बैठा हुआ नहीं देख सकते, अगर खाली बैठा है तो एक ही आदमी से मल्टीपल काम करा लेते हैं। लेकिन आज के मॉडर्न बिजनेस में ऐसा नहीं है। इसीलिए फ्रेंड्स, जब भी आप ये डिसीज़न लें कि मेरे आने वाली जनरेशन या मेरे बच्चों को या क्या मुझे उस बिजनेस में लाना चाहिए, तो सबसे पहले उनका थॉट प्रोसेस समझें, उनकी मेंटेलिटी को समझें, उनकी कैपेबिलिटी को समझें और साथ-साथ ये भी समझें कि क्या वो इस बिज़नेस में आने के लिए इंटरेस्टेड हैं या नहीं। कई बार ये देखा गया है कि आपने अपने बिजनेस का आकार बहुत बड़ा कर लिया और नई जनरेशन आई, उसने बिजनेस को कोलैप्स कर दिया। क्यों? क्योंकि वो उसके थॉट प्रोसेस का नहीं था, उस तरह की उसमें हॉबी नहीं थी, उस तरह की एबिलिटी नहीं थी। तो हॉबी, एबिलिटी और काम करने की एक सक्षमता को पहचानें, उसके बाद ही अपनी आने वाली जनरेशन को अपने बिजनेस में जोड़ें, अपने साथ लगाएं और कोशिश करें कि आप अपने आप को हमेशा अपग्रेड करें। वो जो ओल्ड टेंडेंसी थी उसको भूलकर नए तरीके से काम करने का प्रयास करें। फ्रेंड्स, बिजनेस की ग्रोथ से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस आपको हमारे इस चैनल पर मिल जाएंगे। ज़रूरत है उनको सीखने और समझने की और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करने की। आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है ना, तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, ताकि हम उन कमेंट्स को चेक करें और अपनी आने वाली वीडियोस में उस तरह के टॉपिक्स को कवर करें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।